आप देख रहे हैं न्यूज लाइव, खबरों की तह तक।
नमस्कार, मैं हूँ मीनल मिश्रा। आप देख रहे हैं न्यूज लाइव खबरों की तह तक। आइए देखते हैं आज के मुख्य समाचार।
न्यूज हेडलाइंस के प्रायोजक हैं Universal Stardom Acting Academy Lucknow, Jai Hind Dry Cleaners and Dyers, small party वाले, the food on your door.
Sitapur जिले के मिश्रिख कोतवाली क्षेत्र के जरगमा से सूरजपुर मार्ग पर जरगमा गांव से लगभग 600 मीटर दूर दिन दहाड़े मदन लाल को बाइक सवारों ने गोली मार दी, जिससे उसकी घटनास्थल पर ही मौत हो गई। मदन लाल पुत्र सोहन लाल निवासी हयातपुर थाना मछरेहटा अपनी ससुराल जरगमा में मंगूपाल निवासी मल्लपुर जरगमा के यहाँ लगभग 12 वर्षों से रह रहे थे। मदन लाल जरगमा में जमीन लेकर मकान बनाकर रह रहे थे। लगभग दो बजे वह अपनी भैंस चराने सड़क पर गए थे। घर से लगभग 600 मीटर दूर भैंस चरा रहे थे। अज्ञात दो बाइक सवारों ने मदन लाल पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी, जिससे उसकी घटनास्थल पर मौत हो गई। यह खबर गांव में फैलते ही हाहाकार मच गया। घटनास्थल पर तुरंत चौकी इंचार्ज कल्ली शेषनाथ सिंह, कोतवाल मिश्रिख मनोज कुमार मौके पर पहुंचे। कुछ ही देर बाद SP RP Singh, additional SP, तमाम पुलिस फोर्स मौके पर पहुंच गई। मदन लाल के तीन बच्चे हैं। सबसे बड़ी बेटी शिवानी चौदह वर्ष, शिवांगी बारह, नवनीत दस वर्ष के हैं। सूत्रों की माने तो मदन लाल के घर से कुछ लोगों से जमीनी विवाद चल रहा था। मदन लाल की पत्नी सदा प्यारी कुछ बोलने की स्थिति में नहीं है। एसपी आरपी सिंह का कहना है कि कुछ टीमें लगा दी गई हैं, तत्काल खुलासा किया जाएगा। सीतापुर से हमारे ब्यूरो चीफ धीरेन्द्र श्रीवास्तव के साथ शुभम दीक्षित की रिपोर्ट।
आज लगभग साढ़े तीन बजे थाना मिश्रिख क्षेत्र से ये सूचना प्राप्त हुई कि इसी यहाँ पर एक गांव हेतपुर है थाना मछरेहटा में, वहाँ के मूल निवासी हैं। इनका नाम है मदन पाल, करीब 40 वर्ष की उम्र होगी इनकी। ये मिश्रिख थाना क्षेत्र में थाना में जरिगमा गांव है, वहाँ पर अपनी ससुराल में लगभग 10 वर्ष से रहते थे। ये आज करीब साढ़े तीन बजे भैंस चराने जो है वो जा रहे थे और किसी रास्ते में जो है ग्राम मल्लपुर पड़ता है, वहाँ अज्ञात लोगों ने इनको गोली मार दी। अस्पताल ले, ले जाते समय इनकी मृत्यु हो गई। जैसे ही सूचना मिली तत्परतापूर्वक थाने की टीम पहुंची। मौके पर जो है उनका पंचायतनामा कार्रवाई पूर्ण करके पोस्टमार्टम हेतु शव को भेजा गया है। पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देशन में उनके आदेश पर इसके अनावरण के लिए पांच टीमें गठित की गई हैं। वो टीमें जो जो उनको कार्य सौंपे गए हैं वो अपने निर्दिष्ट कार्यों में संपादन में जुट गई हैं और शीघ्रातिशीघ्र इस घटना का अनावरण किया जाएगा। सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है। जल्द ही खुलासा होगा और जो भी इसके संलिप्त अभियुक्त होंगे उनकी गिरफ्तारी होगी।
आज़ाद भारतीय किसान यूनियन ने आज ग्राम पंचायत रनुआपारा ब्लॉक सिधौली क्षेत्र के एक गाँव में किसानों के साथ उनकी समस्याओं का हालचाल लिया और संगठन का विस्तार भी किया, जिसमें महिलाओं को इस संगठन का हिस्सा बनाया गया। सभी सदस्यों को कार्यकारिणी सदस्य का हिस्सा बनाकर प्रमाण पत्र के साथ मनोनीत किया गया। कार्यक्रम में जिले स्तर के कार्यकर्ता जिला अध्यक्ष मोहम्मद कयूम अली, जिला अध्यक्ष दुर्गेश मिश्रा, जिला मीडिया प्रभारी आज़ाद अंसारी, मंडल अध्यक्ष राजेश मिश्रा, लखनऊ महानगर अध्यक्ष संकल्प देव, विस्तार प्रचार मंत्री अजीत त्रिपाठी, युवा ब्लॉक उपाध्यक्ष खैराबाद सूरज द्विवेदी व किसान कार्यकारिणी के सदस्य उपस्थित रहे। पुलिस आयुक्त के मार्गदर्शन व डीसीपी दक्षिणी के निर्देशन में मोहनलालगंज पुलिस कस रही है लगातार अपराधियों पर शिकंजा। मोहनलालगंज पुलिस के हत्थे चढ़े तीन शातिर अपराधी ATM क्लोनिंग के साथ राह चलते छीनते थे मोबाइल। नोएडा से तीन माह की ATM क्लोनिंग की ट्रेनिंग लेकर शातिर दिमाग अपराधियों ने अब तक दर्जनों जनपदों में ATM से उड़ाए 35 लाख रुपए। चोरी की बाइक में नंबर प्लेट बदलकर छीनते थे मोबाइल। राजधानी के कई थाना क्षेत्रों में दे चुके हैं घटनाओं को अंजाम। पुलिस ने छह मोबाइल सहित अवैध तमंचा, दो ज़िंदा कारतूस सहित ATM क्लोनिंग में प्रयुक्त उपकरण व ब्लैंक ATM कार्ड बरामद किए। एसीपी प्रवीण मलिक के नेतृत्व में इंस्पेक्टर जीडी शुक्ला सहित पुलिस टीम की सक्रियता से शातिर अपराधी हत्या चढ़े। मोहनलालगंज से हमारे संवाददाता विजय चंद तिवारी की रिपोर्ट। सीतापुर के अटरिया थाना क्षेत्र के ग्राम सहजनपुर के निकट पुलिस ने एक युवक का शव संदिग्ध अवस्था में बरामद किया। परिवारीजन हत्या का आरोप लगा रहे हैं। समाचार लिखे जाने तक पुलिस ने मामला दर्ज नहीं किया है। बताते चले कि पुलिस को आज रविवार शाम साढ़े पाँच बजे ग्रामीणों ने सहजनपुर गाँव के निकट भटखरवा जाने वाले चक्रोट के किनारे खेत में एक शव पड़े होने की सूचना दी। इस पर थाना अध्यक्ष करुणेश सिंह पुलिस बल के साथ मौके पर पहुँच गए। मौके पर मिले बैग में रखे आधार कार्ड व बैंक पासबुक के आधार पर शव की शिनाख्त अनीत रावत, उम्र 30 वर्ष, पुत्र स्वर्गीय संतू रावत निवासी मऊ के रूप में हुई है। घटनास्थल से उसका नया मोबाइल गायब मिला। पुलिस को शरीर पर कोई चोट के निशान नहीं दिखाई दिए। मृतक के बड़े भाई लवलेश ने पुलिस को बताया कि वह शनिवार की शाम लखनऊ जाने के लिए बाइक से हाईवे पर इटौजा थाना क्षेत्र के नेवादा लुधौली तक छोड़ने आए थे। मृतक फन माल गोमती नगर लखनऊ में काम करता था। आज उसका शव पैतृक गाँव मऊ से तीन किलोमीटर दूर सिधौली की तरफ़ सहजनपुर के निकट खेत में पड़ा मिला। परिजन हत्या का खुलेआम आरोप लगा रहे हैं। हालाँकि अभी तक तहरीर नहीं दी गई है। अटरिया थाना अध्यक्ष करुणेश सिंह ने बताया कि मृतक के शव का पोस्टमार्टम कराया जा रहा है। अभी तक परिजनों से कोई तहरीर नहीं मिली है। सिधौली से हमारे संवाददाता सनोज मिश्रा की रिपोर्ट। अटल सेना के द्वारा चौकी इंचार्ज सिसेंडी राजेंद्र शुक्ला को कोरोना योद्धा के रूप में सम्मानित किया गया। सम्मान राष्ट्रीय महामंत्री राजेंद्र पांडे, सुशील सिंह, मंडल उपाध्यक्ष व प्रदीप सिंह जिला महामंत्री लखनऊ ने किया।
अब समय हो चुका है एक ब्रेक का, तो मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए हुए लाल बटन को दबाएं और अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाएं।
नमस्कार, मैं हूं अनूप सोनी। अगर आपके अंदर छुपा है एक बेहतरीन एक्टर, अगर आपके अंदर है एक्टिंग का शानदार हुनर, तो यूनिवर्सल स्टारडम एक्टिंग एकेडमी आपके लिए लेकर आए हैं एक एक्टिंग टैलेंट हंट, जिसमें वो आपको मौका देंगे उनके साथ काम करने का, और वो भी मुंबई में। तो जल्दी से अपने ऑडिशन रजिस्टर करें इस पते पर।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं K K commerce classes, Lucknow jewellers, Vikalp property, Vasudev enterprises, Shri Balaji homeopathic clinic.
आप देख रहे हैं न्यूज लाइव, खबरों की तह तक।